नमस्कार दोस्तों, मैं Kuldeep Bhati. इस वीडियो में हम जानेंगे S C S T atrocities act 1989 अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के बारे में। हजारों साल जलालत व अमानवीय व्यवहार सहने के बाद दलित समुदाय के लिए आज़ादी एक नई उम्मीद बनकर आई थी, लेकिन वक्त के साथ यह उम्मीद भी धूमिल होती गई। न तो छुआछूत बंद हुआ, न जातिगत शोषण और न ही अत्याचार। ऐसे माहौल में अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम पास किया गया। यह कानून जम्मू कश्मीर को छोड़कर पूरे देश में लागू किया गया। यह कानून हर उस व्यक्ति पर लगता है जो एस सी एस टी का नहीं है और इस वर्ग के सदस्यों का उत्पीड़न करता है। वर्ण व्यवस्था कब कठोर जाति व्यवस्था में बदल गई और जातिगत शोषण का आधार बन गई, पता ही नहीं चला। अछूत के रूप में दलित समुदाय का अस्तित्व सभ्य समाज के माथे पर लगा वो कलंक है जिसे आज़ादी के सत्तर साल बाद भी दूर नहीं किया जा सका है। 1955 का प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स व आईपीसी की तमाम धाराओं के बावजूद भी जब इन अत्याचारों में कोई कमी नहीं आई तो उन्नीस सौ नवासी में यह कानून बनाया गया। यह कानून एस सी एस टी के विरुद्ध अपराध करने वालों को दंडित करता है, पीड़ितों को संरक्षण तथा फास्ट ट्रैक कोर्ट का प्रावधान करता है ताकि इस तरह के मामलों का जल्द निपटारा हो सके। इस कानून में 20 से अधिक ऐसे अपराध सूचीबद्ध है जिनके लिए सज़ा निर्धारित है, जैसे एस सी एस टी के व्यक्ति को मलमूत्र खिलाना अथवा पिलाना, एस सी एस टी के किसी सदस्य को शारीरिक चोट पहुंचाना, एस सी एस टी के किसी सदस्य की भूमि पर गैर कानूनी ढंग से कब्जा कर लेना अथवा उसे बेदखल कर देना, एस सी एस टी के सदस्य को वोट नहीं देने देना अथवा किसी खास उम्मीदवार को मतदान के लिए मजबूर करना, एस सी एस टी के किसी सदस्य के विरुद्ध झूठा मामला दर्ज करवाना, एस सी एस टी के सदस्य को जानबूझकर जनता की नज़रों में जलील करना अथवा अपमानित करना, अनुसूचित जाति जनजाति की किसी महिला का उसकी इच्छा के विरुद्ध या बलपूर्वक यौन शोषण करना, एस सी एस टी के सदस्यों द्वारा उपयोग में लाए जाने वाले जलाशयों को गंदा कर देना, सार्वजनिक स्थल पर जाने से रोकना तथा अपने मकान या निवास स्थान छोड़ने पर मजबूर कर देना। उपरोक्त वर्णित अत्याचारों के लिए छः महीने से पाँच साल तक की जेल का प्रावधान है। वहीं एस सी एस टी के सदस्य की हत्या के लिए मृत्युदंड भी दिया जा सकता है।
SC ST के व्यक्ति को झूठे मामले में दोष सिद्ध कराता है तो जितनी सजा उस मामले में SC ST के व्यक्ति को मिली हो, उतने ही आरोपित को भी मिलेगी। सरकारी अधिकारी जो SC ST समुदाय का नहीं है, जानबूझकर इस कानून के पालन में लापरवाही करता है तो छः महीने से एक साल तक की सजा भुगतेगा। इस विवाद की पृष्ठभूमि में है अनुसूचित जाति के एक व्यक्ति ने सरकारी अधिकारी काशीनाथ महाजन के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई कि उसके विरुद्ध आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाले दो अधिकारियों पर उन्होंने कार्रवाई करने की अनुमति नहीं दी थी। यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में तत्काल गिरफ्तारी नहीं करने का आदेश दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शिकायत मिलने पर सात दिन के भीतर एसएसपी लेवल का अधिकारी इसकी जाँच करे और उसके बाद ही कोई कार्रवाई हो। इस कानून के तहत दर्ज मामलों में अंतरिम जमानत की मंजूरी भी होगी। साथ ही सरकारी अधिकारी की गिरफ्तारी अपॉइंटिंग अथॉरिटी की मंजूरी के बिना नहीं होगी। इस निर्णय के विरोध में देश भर के दलित संगठनों ने विरोध प्रदर्शन किए तथा 2 अप्रैल को भारत बंद का आह्वान भी किया। सरकार ने दबाव में आकर सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका भी दायर की। साथ ही लोकसभा में संशोधन विधेयक प्रस्तावित किया, जिससे संसद के दोनों सदनों का अनुमोदन भी मिल गया। इस संशोधन विधेयक द्वारा अंतरिम जमानत का प्रावधान खारिज कर दिया गया। एफआईआर से पहले पुलिस जाँच की आवश्यकता अब नहीं होगी व सरकारी अधिकारी के केस में अपॉइंटिंग अथॉरिटी की अनुमति भी आवश्यक नहीं होगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के विरोध में तर्क यह है कि ऐसे समय में जब दलित उत्पीड़न की घटनाएँ तेज़ी से बढ़ रही है, कानून में किसी भी प्रकार की ढिलाई दलित समुदाय के प्रति होने वाले अत्याचारों में वृद्धि कर देगी। एफआईआर से पहले जाँच जैसा प्रावधान अन्य किसी भी कानून में नहीं है। इस दौरान आरोपित सबूत मिटाने व गवाहों को इधर उधर कर सकता है। इस फैसले के पक्ष में तर्क यह है कि मात्र शिकायत पर गिरफ्तारी संवैधानिक अधिकारों का उल्लंघन है। इसमें निर्दोष व्यक्ति भी फंस सकता है। इसके अलावा व्यक्तिगत रंजिश के लिए भी इस कानून का दुरुपयोग किया जा सकता है। यह कानून ही उत्पीड़न का अस्त्र बन गया है।
समर्थन और विरोध अपनी जगह है, लेकिन इस सच्चाई से मुंह नहीं मोड़ा जा सकता कि हाल के दिनों में दलित उत्पीड़न की घटनाएं तेजी से बढ़ी है। फिर वो चाहे ऊना कांड हो अथवा मात्र घोड़ी पर बैठने के लिए मार देने की घटना अथवा केवल दलित युवक के मूछें रख लेने पर मारपीट करने की। यह सभी घटनाएं दर्शाती है कि अभी भी दलित विरोधी मानसिकता में कोई कमी नहीं आई है। इसलिए मजबूत कानून की मांग को केवल इसके दुरुपयोग की आशंका के मात्र से खारिज नहीं किया जा सकता है। धन्यवाद। जय हिंद।